कर्गिल युद्ध के जांबाजों को सलाम किन विप्रीट परिस्थिते वे कर्गिल के यही ही रोज ने पाकिस्तान को खदे रहा था भारत की भूमी से एल उसी पर जिस तरीके से आकर उन्होंने हमला किया था जिस तरीके से आकर उन्होंने कबजा करने की कोशिश की थी और जिस तरीके दे भारती फौजी उन्हें ख़देडा था उसकी कल्पना पाकिस्तान कभी सपने में भी नहीं कर सकता था और आगे भी शायद कभी नहीं कर पाए एक गोली का जवाब दस-दस गोली से दिया एक भारत का फाजी शहीद हुआ तो बदले में उसे दस दस फाजीओं को पाकिस्तान को मार गिराया सलाम है हमारे करगिल जुद्ध के उन फाजीओं को तो लोलिंग पहाडी पर साथ जुलाई को दुश्मन सेना के साथ आमने सामने की फाइरिंग चल रही थी दोनों तरफ से गोलियां चल रही थी पहाडी पर बरफिली हवा थी और आकस्देन की पिल्कुल कमी हो चुकी थी लेकिन भारती अज़ाबाजों ने पीछे कदम नहीं अठाया बलकि आगे कदम बढ़ाते गे सीने पे गोलियां खा रहे थे पीठ नहीं दिखाई और गोला बारी में जवान मारे जा रहे थे शहीद हो रहे थे पीने को पानी नहीं मिल रहा था सत्रा जाट बटालियन के सैनिकों ने साथ दिन तक सिर्थ बरफ पीकर डिस्किट वे ड्राइफ रूट काकर दुष्टों में से लोहा लिया धोलो लिंग पहड़ी पर विजय पाने तक बटालियन के करीब 20 सैनिक वीद गत्य को प्राप्थ होगे 50 सैनिक जखमी होगे पाकिस्तानी क्रूरता का अंदाजा इस पास से ही लगाए जासकता है किसी के पैर, किसी की आँख तो किसी के हाथ तोड़ दिये गोलाबारी से लेकिन भारते फौजों के पोसले को पाकिस्तानी सैनिकों में तोड़ने में दम नहीं था और पाकिस्तान के सैनिक अब मूत और जवाब देरे ते खायल अवस्ता में भारते फौजी बेट में गोली लगने के कारण चाबर मल्पूनिया की हालत भी खराब हो रही थी लेकिन उनने हिमत नहीं आ रही परफ पर रहें देवे एक क्लिमीटर दूर मेडिकल केम्प में पहुंचे और किसी तरीके से उस घटना की सारी सूचना दी और भारती फौजी चिस तरीके से शहीद हुए है उसकी जानकारी दी पाकिस्तानी फौज का असला किस तरीके से पस्त किया उसके बारे में बताया और इस तरह ये जवान दुश्मनों से संगर्श करते रहे लड़ते रहे और पच्चीश ज़ुलाई की वो रात दब हमें पर यू चड़ उठा फिर और तिरंगा लहराने लगा